स्टूडेंट, स्वागत है आपका एक बार फिर से हमारे चैनल Ooplar guru पर। और वापस आप लोगों के लिए बहुत बड़ी अपडेट यहाँ पे लेके आ गए हैं Patliputra University में स्नातक के जो स्टूडेंट्स हैं उनके लिए, चाहे आप पीजी के स्टूडेंट्स हैं तो आपके लिए भी पार्ट वन, टू और थ्री तीनों के लिए स्टूडेंट्स बहुत बड़ा यहाँ पे ऐलान किया गया है आपके यूनिवर्सिटी के द्वारा। क्या है नोटिस, आपको नोटिस भी दिखाने वाले हैं, इसलिए इस वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। वीडियो बहुत ही हेल्पफुल होने वाला है आप सभी स्टूडेंट्स के लिए, क्योंकि आज का जो आपके फ्यूचर में आने वाले एग्जाम्स को लेकर के, रिजल्ट्स को लेकर के बहुत ज़्यादा इम्पैक्ट करने वाला है आज का ये नोटिस। इसलिए स्टूडेंट्स वीडियो को कंप्लीट ज़रूर देखिए। और वीडियो आगे बढ़ाएं उससे पहले आपको बता दें कि हमारे इस चैनल पे Patliputra University से रिलेटेड सभी के सभी अपडेट सबसे पहले दिए जाते हैं। नहीं जुड़े हुए हैं अभी तक तो जुड़ जाइए, नीचे जो सब्सक्राइब का बटन है लाल कलर का उसको दबा दें, और वीडियो को लाइक नहीं किए तो वीडियो को लाइक भी ज़रूर कर दें। लेके चलते हैं सीधा सीधा लेके चलते हैं आपको अब सीधा नोटिस के ऊपर। देख रहे हैं आप लोग, छात्र छात्राओं को देना होगा सिर्फ दीर्घ उत्तरीय प्रश्नों का उत्तर। आपके अब जो भी आगे एग्जाम होने वाले हैं, एमसीक्यू अब कहीं नहीं होने वाला। आप लोग इस बात से संतुष्ट हो जाएं कि आपका अब जो भी एग्ज़ाम होगा वो सब जो है वो सब्जेक्टिव होने वाला है। यानी कि जो एमसीक्यू एग्ज़ाम होता था, चार ऑप्शंस होते थे, उसमें एक में आप लोग को कलर करना होता था या फिर उसमें एक पेन में उसको डीप करना, गाढ़ा करना होता था, तो वो जो है वो अब नहीं होने वाला, क्योंकि अब पीपीयू के बहुत सारे यहाँ पे मीटिंग्स के बाद ये फैसला लिया गया कि अब जो स्नातक में नहीं होंगे बहुविकल्पीय प्रश्न, यानी कि एमसीक्यू नहीं होंगे। क्यों नहीं होंगे और क्या-क्या आपके रिजल्ट्स की रिजल्ट्स को लेके क्या-क्या अपडेट है, सारा कुछ यहाँ पे आज बताने वाले हैं, क्योंकि आज के इस नोटिस में बहुत कुछ अलग-अलग तरह के फैसले लिए गए हैं जो कि आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, आपके एग्ज़ाम्स को इम्पैक्ट कर रहे हैं और आज आपके रिजल्ट्स को भी इम्पैक्ट कर रहे हैं। दोस्तों ध्यान से इस बात को सुनिए कि सभी स्टूडेंट्स पाटलिपुत्र विश्वविद्यालय के नए सत्र में बीए, बीएससी और बीकॉम के ऐच्छिक विषय, यानी कि जो आपका ऑप्शनल सब्जेक्ट्स भी होते हैं, सब्सिडरी जो होते हैं आप लोग के, उसमें बहुविकल्पीय प्रश्न नहीं पूछे जाएंगे। इस बार आपका जो सब्सिडरी में पहले जो होता था वो बहुविकल्पीय प्रश्न पूछे जाते थे और सब्सिडरी नहीं लिया जाता था, ताकि आपका यहाँ पे आपका जो सब्सिडरी में जो सब्जेक्टिव क्वेश्चंस होते थे वो नहीं होते थे, ताकि कॉपियाँ चेक करने में आसानी हो। जो सब्सिडरी हो वो बहुत ही जल्दी उसको कॉपियाँ चेक करके रिजल्ट्स जल्दी जारी कर दिया जाए। लेकिन अब से आपके सब्सिडरी सब्जेक्ट्स में भी यहाँ पे आपका सब्जेक्टिव क्वेश्चंस होंगे, उसमें आपको आंसर्स लिखने पड़ेंगे। वो जो बड़े-बड़े आंसर्स होते हैं वो आपके, आपको बाकायदा कॉपियाँ दी जाएंगी, उसमें आप लोग को आंसर्स लिखने होंगे। और यह निर्णय यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं, दीर्घ उत्तरीय प्रश्नों का उत्तर देना होगा। यह निर्णय परीक्षा समिति की बैठक में लिया गया। इसके अलावा कई अन्य महत्वपूर्ण फैसले लिए गए।
विश्वविद्यालय की ओर से कोरोना काल के दौरान पिछले सत्रों की परीक्षाओं में ऐच्छिक विषय यानी कि जो ऑप्शनल जो सब्सिडरी विषय थे उसमें दीर्घ उत्तरीय प्रश्नों की जगह बहुविकल्पीय प्रश्न पूछे गए थे ताकि छात्रों की कॉपियों का मूल्यांकन जल्दी हो जाए, रिजल्ट जारी कर दिया जाए और स्नातक के ऑनर्स की परीक्षा में किसी तरह का बदलाव नहीं आए। लेकिन किस लेकिन पूर्व की तरह ऑनर्स में दीर्घ उत्तरीय प्रश्नों का जवाब देना होगा। हालांकि इससे इसके बाद भी रिजल्ट में विलंब हुआ था, यानी कि फिर भी ये किया गया था, इसके बाद भी रिजल्ट लेट हुआ था। ऐसे बदलाव के कारण स्नातक के छात्रों के अंदर लिखने की क्षमता होनी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। घर पे लिखने का प्रैक्टिस आपका होना ही चाहिए क्योंकि समय बहुत कम होता है और पहले आप लोग सिर्फ चार ऑप्शंस मिलते थे आप लोगों को और उसमें से आप लोग जो राइट होता था उसको कलर करते थे और नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ आप लोग बढ़ते थे। लेकिन अब होने वाला क्या है कि अब जो आपके पास क्वेश्चंस होंगे वो तो होंगे ही, लेकिन टाइम लिमिटेड होने वाला है आप लोग का, तो आपके पास लिखने का जो क्षमता है उसका एक प्रैक्टिस होना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इसके अलावा छात्रों का समय पर जाने का शेड्यूल तैयार किया गया और विलंब से चल रही पीजी परीक्षाओं को सबसे पहले पटरी पर लाने की कवायद तेज़ कर दी गई। अप्रैल तक परीक्षा कराकर पीजी के सभी संकायों का रिजल्ट जारी करना है। आप लोग यहाँ पे रिजल्ट्स के ऊपर बहुत बड़ी अपडेट जो कि पीजी को पीजी से रिलेटेड आपको देखने के लिए मिल रहा है। आगे भी बहुत सारी इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं। बताया जा रहा है कि विश्वविद्यालय की ओर से परीक्षाओं को निर्धारित परीक्षाओं को निर्धारित समय पर कराने के लिए कैलेंडर जारी कर दिया गया है। कब आपकी परीक्षा होंगी, कैलेंडर जो है वो टोटल पूरी तरीके से जारी कर दिया गया है। कहाँ देखने के लिए मिलेगा मिलेगा देखने के लिए आपको इस पीपीयू यानी कि Patliputra UNIVERSITY के ऑफिशियल वेबसाइट पर। आप चाहते हैं कि वो यहाँ पे हम लोग उसके लिए अलग से वीडियो एक आने वाली है, उसके लिए बिल्कुल आप लोग थोड़ा सा भी प्रेशर ना लें, वीडियो आने वाली है, आप लोग को पूरा डिटेल से समझाया जाएगा कब आपका एग्जाम्स होने वाला है, एग्जाम प्रोग्राम कब जारी होने वाला है और इसकी सूचना वेबसाइट पर डाल दी गई है पहले से। इधर कुलपति यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे इधर कुलपति प्रोफेसर आर के सिंह ने बताया कि परीक्षा को पटरी पर लाना प्राथमिकता है और सत्र को नियमित करना है। तो स्टूडेंट्स, आप लोग के लिए बहुत इंपॉर्टेंट न्यूज़ थी जो कि अब आपके जो परीक्षा की तैयारी आप लोग कर रहे हैं उसमें कितना बड़ा चेंज हो गया है। और अब आप लोगों, पहले आप लोग जाते थे और मार्केट में सैम्पल पेपर या फिर जो भी ख़रीदते थे उसमें आप लोग एमसीक्यू वाले सैम्पल पेपर ख़रीदते थे ताकि आपको पता था कि इस तरह के क्वेश्चंस आने, एक क्वेश्चन होगा, नीचे चार ऑप्शंस होंगे। लेकिन अब यहाँ पर आप लोग का जो है वो सब्सिडरी में भी आप लोग का सब्जेक्टिव क्वेश्चन आएगा, यानी कि एक क्वेश्चन और उसके नीचे एक बड़ा थोड़ा बड़ा आंसर उसका रहेगा। तो आप लोग को पता है कि अगर आप लोग ने कुछ पढ़ने के लिए कुछ मटेरियल ख़रीदा हुआ है तो आप लोग अब नया मटेरियल किस तरीके से ख़रीदने वाले हैं, क्योंकि जो चीज़ें हैं वो चेंज हो गई हैं।
इससे रिलेटेड कोई क्वेश्चन है आप लोगों के पास तो आप लोग बिल्कुल पूछ सकते हैं वीडियो के नीचे कमेंट सेक्शन में, और वीडियो लाइव देख रहे हैं तो लाइव चैट में भी पूछ सकते हैं ताकि आपका आंसर जो है वो आपको तुरंत ही मिल जाए। वीडियो को शेयर भी ज़रूर कर दीजिए ताकि सभी को ये बात पता लगे। और सबसे इंपॉर्टेंट चीज़, आपके रिजल्ट्स के ऊपर बहुत ही जल्द वीडियो आने वाली है, क्योंकि उसके ऊपर भी कई तरह के फैसले लिए गए हैं आपके यहाँ पे कुलपति के द्वारा, उसके ऊपर बहुत जल्द वीडियो आने वाली है। वीडियो थोड़ी सी यहाँ पे यहाँ पे आने वाली है, इसलिए थोड़ा सा आपको वेट यहाँ पे करने की ज़रूरत है। वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक कर दें और जल्दी से हमारे Telegram और WhatsApp पे जुड़ जाए ताकि कोई भी अपडेट मिस ना हो जो कि आपके कॉलेज में आपके सब्जेक्ट से रिलेटेड चल रही हो, क्योंकि वहाँ पे जो Telegram और WhatsApp ग्रुप है वहाँ पे बहुत सारे आपके कॉलेज क्लासमेट्स हैं जो कि सारे के सारे जो आपके कॉलेज में चीज़ें होती रहती हैं उन सभी से अपडेटेड रहते हैं। तो आप भी अपडेटेड रहिए। आप Telegram और WhatsApp ग्रुप दोनों ज्वाइन कर सकते हैं। इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा। और वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक कर दें। मिलते हैं नेक्स्ट अपडेट के साथ, जैसी कोई भी अपडेट पीपीयू जारी करता है उसके साथ। लेकिन अपडेट से जुड़े रहने के लिए चैनल से भी जुड़े रहें। नीचे सब्सक्राइब का बटन है लाल कलर का, उसको दबा दें। मिलते हैं नेक्स्ट अपडेट के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।